हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे Japan के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग बातें। तो चलो शुरू करते हैं। Japan में स्क्वायर शेप के वाटरमेलन बनते हैं और एक वाटरमेलन की प्राइस 45,000 के अराउंड होती है। रशिया Japan से वाटरमेलन इंपोर्ट करता है। समर सीजन में बहुत सारे लोग वहाँ पे वाटरमेलन गिफ्ट करते हैं। Japan में 50,000 से ज़्यादा लोग हैं जिनकी एज 100 साल से ज़्यादा है। दुनिया के दो ओल्डेस्ट पीपल Japan में हैं। उनकी उम्र 117 और 116 साल है। Japan 6852 आइलैंड से मिलकर बना हुआ है। Japan में ट्रेन 30 सेकेंड से ज़्यादा लेट नहीं हो सकती। वहाँ पे कुछ ट्रेन्स मैग्नेटिक पावर से भी चलती है। आपको जानकर हैरानी होगी, ये वाली ट्रेन ट्रैक के कुछ इंच ऊपर चलती है। ऐसा लगता है कि वो हवा में चल रही है। Japan सेफेस्ट कंट्रियों में से एक है। वहाँ पे पूरा टाइम वो ना ही घर को लॉक करते हैं, ना ही अपनी साइकिल को लॉक करते हैं। Japan में बहुत सारे वेंडिंग मशीन्स हैं जिनका यूज़ कॉफ़ी, वाटर बॉटल्स और जूसेस के लिए होता है। बहुत सारे रेस्टोरेंट्स में भी ऑर्डर करने के लिए वेंडिंग मशीन्स यूज़ करी जाती है। Japan में आपको ऑलमोस्ट हर रोड पे वेंडिंग मशीन दिखाई देगी। Japan में बहुत सारे स्कूल्स में टीचर्स और स्टूडेंट्स मिलके साफ सफाई का काम करते हैं। यहाँ तक कि टॉयलेट्स भी क्लीन करते हैं। Japan में हर साल करीब 1500 भूकंप आते हैं। हालांकि इसमें से कुछ बहुत छोटे होते हैं, बट कुछ कुछ बहुत बड़े होते हैं जिससे बहुत नुकसान हो जाता है। क्या आपको पता है Japan में कुछ ऐसी भी कंपनियां हैं जहां पे एम्प्लॉयज़ पावर नैप भी ले सकते हैं, जिससे कि एम्प्लॉयज़ ज़्यादा एनर्जी से काम कर सके। हमारा फेवरेट कार्टून डोरेमोन वो भी मेड इन Japan है। वो लोग अभी भी कॉमिक बुक्स पढ़ना पसंद करते हैं। That's all for today. Thanks for watching my video. Please like, share and subscribe. Have a nice time.